Hello everyone, welcome to class series. और आज के इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन है which term of the AP 3, 8, 13, 18 and so on is 88। सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन में क्या बोला है, जो ये एपी की सीरीज़ है 3, 8, 13, 18, क्या मतलब हुआ, अपना फर्स्ट टर्म हो गया 3, सेकंड टर्म हो गया 8, थर्ड टर्म हो गया 13, फोर्थ टर्म हो गया 18। ऐसे करते करते ऐसा कौन सा टर्म है जो वैल्यू 88 देगा। बेसिकली टी एन 88 हो गया हमारा और उस, उसमें अपन को एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। जैसे फर्स्ट टर्म की वैल्यू क्या है 3, ठीक है, तो बेसिकली ऐसे ही हमको करना है, अ, वो कौन सा टर्म है जो 88 देगा, ठीक है, वो कौन सा टर्म है। तो सबसे पहले हम एक बार सीरीज़ को लिखेंगे। क्या सीरीज़ है, 3 8 13 18। लिखते हैं एपी की सीरीज़ है 3 8 13 18 एंड सो ऑन is 88, मतलब टी एन 88 दे रखा है, लिख लेते हैं। एन की वैल्यू तो हमको फाइंड आउट करनी है कौन सा टर्म है। अब इसके अंदर से हमें क्या क्या डेटा मिल सकता है, हम लिखेंगे A is equals to first term is equal to 3, difference is equals to T two minus T one, second term minus first term, तो डिफरेंस क्या हो जाएगा आपका 8 माइनस 3, डिफरेंस क्या मिलेगा 5, D is equals to 5 and A is equals to 3। आगे हम, अ, सीधा हम हमारे, अ, एनथ टर्म के फॉर्मूला में जाएंगे, हमको हमारा एन की वैल्यू मिल जाएगी। लिखते हैं T N is equals to A plus N minus one into D. तो फिर टी एन की वैल्यू क्या है, इधर दे रखी है, तो टी एन क्या है 88 is equals to ए की वैल्यू क्या है 3 प्लस एन की वैल्यू तो हमें फाइंड आउट करनी है, N minus N minus one into D कितना है 5, ठीक है। इसको आगे हम फर्दर करेंगे, 85 is equals to 3 plus 5 into N five N minus five one ज़ा फाइव, तो 88 इज इक्वल्स टू दोनों लाइक टर्म्स है, अ, प्लस थ्री माइनस फाइव कितना होता है minus two plus five N, ठीक है। देखो ये इधर माइनस है, जब इधर ट्रांसफर होगा तो प्लस हो जाएगा, ये हो जाएगा 88 plus two is equals to five N, तो फिर ये हो जाएगा 90 is equals to five N. Therefore ये फर्दर होगा n is equals to 90 divide by 5, तो फिर एन की वैल्यू हमें क्या मिलेगी, बेसिकली 18 मिलेगी। तो क्वेश्चन में बेसिकली बोला है ना which term of the AP, कौन सा टर्म है जिसका, अ, वैल्यू आता है 88, तो बेसिकली हो जाएगा T eighteen is equals to 88, eighteenth term की वैल्यू है 88, therefore the eighteenth term is 88 in the given AP, ठीक है, जो क्वेश्चन के अंदर सीरीज दे रखी है। So this is your answer.